नमस्कार आप लोगों को सोगत है अर्चन केकर आनपूर में नायों संपने लीमियमियनी Đाल और आप झाराडसी शGS हेल के लिएवास हमने तो डूराइब घर है बनावार टोनाया हम में पॉस्प है कुकर हो चुका है गरम और अब मैं डाल देती हूं इसमें तेल और तेल हमारा अच्छे से गरम हो जाए तो यहां तेल हो चुका है गरम और अब मैं डाल देती हूं जीरा तो मैं बढाइक भी अच्छे से चयटार गया है तो मैं भार देती हुँ प्याज प्योसिल in कॉएको कक योटार देखा है और जाया के अच्छे सित ढूता कियों डाले श्टूदह को अच्छे स evidence में अच्छे से पक झाटार में अब मैं डालामा जूद आल उगी टमाटर तो टमाटर भी मैं दो-तीम मिनद तक पका ली भी तुकि इसका अच्छा से पक जाए तो दूस्तो आप देखों कि टमाटर अच्छा से पक रहे हैं और अब मैं डालूंगी मसाले तो यहां मैंने दन्या एक चम्मच ली है आदी चम्मच लाल मिर्च अधी चम्मच घरम मसाला और मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी पहले मैं डालूंगी इसमें पानी ठोला का कि मसाले मेरे अच्छे से पक जाए मैं अच्छे से निक्स करनें लिए और मसाले में दो मिनट तब अच्छे से पबा लेती हूं प्रिया में डालेती हूं सौरण सान नमक और नमक भी अच्छे से मिला लेती हूं दो मिनट तब हो चुके हैं मसाले अच्छे से पग रहे हैं और अम मैं डाल देती हूं इसमें डाल उपर में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं दूस्तों पढ़िया है जट पट रेसिपी है आप एक पार यह रेसिपी तराइज जरूर करना और कमें प्रोक्स में जरूर बताना देशी श्टाइल में बढ़ रहे हैं तो भी आमें डालूंगे एक गिलास पानी डाल के पहले मिक्स कर दोंगी सब मसाले अच्छे से तो यहां मैं दूसरा गिलास भी डालूंगी तो यहां मैं पीन गिलास पानी डाली हूं और हम मैं पूकर पूकर कर देती हूं पूकर को बंद कर देती हूं दो सीटी लगा लेती हूं दो सीटी में डाल बढ़िया से पख जाएगी हमारी तो दोस्तों आप देख सकते डाल मेरी पख चुकी है और पूकर के सीटी भी निकल गई है मैं आपको दिखा लेती हूं इक बढ़िया मेरी डाल बनके रैवीग हो गई है तो यह देखे दोस्तों इतनी बढ़िया बनी मसूर की डाल खडी मसूर की डाल एक बार आप जरूर बनाईएगा और एक बार ट्राइ करके बताईएगा जरूर कमेंट वक्स में तो अब मैं डा दाल देती हूं इसमें हरी धनिया दोस्तों चट पट बन गई मेरी दाल और दोस्तों कैसी लगी रेसिपी आप कमेंट बस में जरूर बताईए और चैनल को सब्सक्राइब लाइक जरूर पर लीजिए धन्नवाद